Hello guys, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. तो बेटा आज हम यहाँ पर वर्कशीट की बात करेंगे। लास्ट वर्कशीट है इस हफ्ते की। सबसे पहले इसी चैनल पर आपको सारी वर्कशीट्स अवेलेबल हो गई होंगी पूरे हफ्ते की, सातवीं क्लास की भी। समानता, अपने आत्मसम्मान को दाव पर लगाकर जीवित रहना अशोभनीय है, ऐसा किनका कहना था? अंबेडकर साहब का। आत्मसम्मान के साथ जीवन बिताने के लिए व्यक्ति को कठिनाइयों पर विजय प्राप्त करनी होती है। केवल कठिन और निरंतर संघर्ष से ही व्यक्ति ऐसा पा सकता है। मनुष्य नाशवान है, हर व्यक्ति को दिन मरना भी है, परंतु व्यक्ति को यह संकल्प लेना चाहिए कि अपने जीवन का बलिदान आत्मसम्मान के उच्च आदर्शों को विकसित करने और मानव जीवन को बेहतर करने में करेगा। भारतीय संविधान ने भी कुछ चीज़ें दी हुई हैं ऐसा करने के लिए कि समानता हो, जैसे कानून की दृष्टि में सब समान है, किसी व्यक्ति के साथ कोई भेदभाव नहीं, सभी लोग सार्वजनिक स्थलों पर जा सकते हैं, अस्पृश्यता का उन्मूलन। तो ये तो संविधान की बातें हो गई बेटा, ये तो हम पहले भी कर चुके हैं कि कानून के द्वारा, कुछ सरकारी योजनाओं के द्वारा ऐसा किया जाता है और जिन्हें पर्याप्त अवसर नहीं मिलते उन्हें पर्याप्त अवसर भी दिए जाते हैं। मध्याह्न भोजन की व्यवस्था, इस प्रकार के अंतर्गत सभी सरकारी प्राथमिक स्कूलों के बच्चों को दोपहर का भोजन स्कूल से मिलता है। यह सबसे पहले किसने किया था? तमिलनाडु ने, जिसके बाद सरकारों को कह दिया गया था सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कि सब लोग ऐसा करें। परंतु जब मध्याह्न भोजन स्कूलों में मिलने लगा है, उनकी उपस्थिति में सुधार आया है कि इनके गरीब बच्चों की, और वे अधिक से अधिक संख्या में स्कूल आने लगे हैं और ऐसे जातिगत पूर्वाग्रहों को भी कम करने में मदद मिलती है। लेकिन इस कार्यक्रम को पूरी तरह सफल बनाने के लिए कि भाई लोग एक दूसरे को समान समझें, सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या है? भेदभाव लोग आपस में ना करें। जब लोग ये विश्वास करें कि कोई भी एक दूसरे से कम नहीं है। समानता के लिए भारतीय संविधान में दिए गए कुछ प्रावधान, तो भाई ये रहा सबसे पहला प्रावधान। दूसरा सवाल, मध्याह्न भोजन में से किस प्रकार समानता लाने में सहायता हुई, तो उसमें आप ये उत्तर लिख सकते हैं, थोड़ा सा बड़ा होगा बट ऐसा लिख सकते हैं। समाज में समानता स्थापित करने के लिए कुछ उपाय बताएं। समाज में समानता स्थापित करने के कुछ उपाय हैं। सभी को मुफ्त शिक्षा तथा चिकित्सा। So thank you so much for watching the video friends. Please subscribe to our channel, keep supporting us, do like and share our videos.